सभी मैं आपका दोस्त Dinesh Saini स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों अपन पढ़ रहे थे सेकंड ग्रेड के लिए लिटरेचर का जो पोर्शन है उसको। सो, दोस्तों उसके अंदर अपन ने एक जो है वीडियो मैंने डाल दिया है, अगर आपको वो वीडियो देखना है तो आप प्लेलिस्ट में जाके वो वीडियो देख सकते हो। दोस्तों आज अपन दोस्तों दूसरा राइटर पढ़ने वाले हैं जिनका नाम है Mulk Raj Anand. आज अपन किसके बारे में पढ़ने वाले दोस्तों? आज अपन पढ़ने वाले हैं Mulk Raj Anand के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिनको इंडियन चार्ल्स डिकन्स के नाम से जाना जाता है। तो क्वेश्चन आ सकता है, who is the Indian Charles Dickens? It is Mulk Raj Anand. बात करते हैं दोस्तों इनका जन्म कब हुआ था, तो इनका जन्म 12 दिसंबर 1905 में पेशावर में होता है दोस्तों। और प्रेजेंट में पेशावर कहाँ पे है? पाकिस्तान में है। So Mulk Raj Anand was born in 12 of December 1905 and he was died on twenty eighth of September 2004। 28/9/2004 में इनकी डेथ हो जाती है। और इनके फादर का जो नाम है दोस्तों वो लालचंद नाम है, आपको याद रखनी है ये बात। और इनके मदर का नाम क्या है दोस्तों? इनके मदर का नाम है ईश्वर कौर। इनके मदर का नाम क्या है? ईश्वर कौर। पिताश्री का नाम क्या है? पिताश्री का नाम है लालचंद। कब पैदा हुए? 1905 में पैदा हुए। डेथ कब हुई? 2004 में डेथ हुई। इतनी बात आपको याद रखनी है दोस्तों। He calls himself bogus professor. वह अपने आप को बोगस प्रोफेसर कहा करते थे। He is one of the pioneer of Indo Anglian fiction. ये क्या है दोस्तों? इंडो एंग्लियन फिक्शन। फिक्शन का मतलब होता है दोस्तों short story writing, novel writing, उसे फिक्शन कहा जाता है। तो ये पायोनियर था उसके अंदर, मतलब सीजन्ड खिलाड़ी था उसका। Mulk Raj Anand was notable for his depiction of the lives of the poor in traditional Indian society. तो दोस्तों ये जो है Mulk Raj Anand को किसके लिए जाना जाता है? इन्होंने गरीबों पे लिखा है दोस्तों। इन्होंने जो इंडियन की जो नीचे तबके की जो सोसाइटी होती है, जो गरीब है दोस्तों, उनके बारे में इन, इनके द्वारा लिखा गया है, Mulk Raj Anand के द्वारा लिखा गया है। He was the first India based writer in English to gain international readership. तो दोस्तों he was the first India based writer, ये पहले इंडियन ऐसे राइटर थे जिनको जिन्होंने इंग्लिश में लिखा था और इनको इंटरनेशनल रीडरशिप मिली थी। मतलब इनके जो रीडर्स थे, इनके जो पाठक थे वो अंतर्राष्ट्रीय पाठक जो थे दोस्तों इनको मिले थे। मतलब इनकी बुक जो है दोस्तों इंटरनेशनली पढ़ी जाती थी, कहने का सीधा सा मतलब ये है। He is known for his protest novel Untouchable 1935। तो दोस्तों इनका एक नॉवल आया था अनटचेबल, जो कि कब आया था? 1935 में आया था। He became known, और इस नॉवल की वजह से ये क्या हो गए दोस्तों, पब्लिश सॉरी फेमस हो गए थे दोस्तों। Followed by other works on Indian poor such as Coolie 1930 and Two Leaves and a Bird 1937। तो दोस्तों इनकी वजह से ये बहुत ही ज़्यादा फेमस हो गए। तो आपको याद रखने वाली बात क्या है, अनटचेबल। अनटचेबल 1935 में लिखा गया था, कूली 1936 में लिखी गई थी, Two Leaves and a Bird 1937 में लिखा गया था। He is also noted for being among the first writer to incorporate Punjabi and Hindustani idioms into English. ये पहले मतलब ये भी एक राइटर हैं जिन्होंने क्या किया है दोस्तों, पंजाबी जो कहावतें थी और जो हिंदुस्तानी कहावतें थी उनको इंग्लिश में इन्होंने यूज किया है, काफ़ी ज़्यादा यूज इन्होंने किया है। तो ये ऐसा क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, who is the writer of Untouchable, who is the writer of Coolie and who is the writer of Two Leaves and a Bird. या फिर ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि इनमें से कौन सी जो है Mulk Raj Anand के द्वारा नहीं लिखा गया नॉवल है। तो दोस्तों आपको आराम से आपके माइंड में क्लिक हो जाएगा अनटचेबल Mulk Raj Anand. देखो सीधी सी बात आपको Mulk Raj Anand के बारे में ये याद रखनी है कि इन्होंने पुअर्स के बारे में लिखा है, तो जब भी पुअर की बात आए आपके माइंड में Mulk Raj Anand क्लिक हो, हो जाना चाहिए। अनटचेबल, अब थोड़ी सी अपन अनटचेबल के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों कि अनटचेबल इस जो नॉवल को पब्लिश कब किया गया था, ये जो नॉवल है ये 1935 में पब्लिश किया गया था। कब पब्लिश किया गया था? 1935 में ये अनटचेबल नॉवल जो है पब्लिश किया गया था। It is a chilling expose of lives of India untouchable caste. ये इंडियन, इंडिया की जो अनटचेबल कास्ट है, जो अछूत जातियां हैं दोस्तों, उसके बारे में वर्णन करती है। The novel depicts a single day in a life of Bakha, a toilet cleaner who accidentally bumps into a member of high caste. तो दोस्तों देखो मोस्ट और मेजर जो है करेक्टर भी इनके बारे में पूछा जा सकता है। तो ये अनटचेबल का जो मेजर करेक्टर है दोस्तों ये बाखा है। क्या है? बाखा। और इसमें सिर्फ एक ही दिन की स्टोरी बताई गई है दोस्तों, पूरे के पूरे नॉवल में एक ही दिन की स्टोरी बताई गई है। किसकी लाइफ से रिलेटेड? बाखा की लाइफ से रिलेटेड, जो कि क्या था, एक टॉयलेट क्लीनर था जो किसी जो हाई क्लास मेंबर है उसके जो है टच हो गया था। The introduction of the novel written by his friend E M Forster और फॉरेस्टर, हाँ। तो ये जो अनटचेबल है, जो नॉवल है अनटचेबल, जिसको 1935 में पब्लिश किया गया था, जिसमें बाखा की स्टोरी आपको देखने को मिलती है, वो सिंगल डे डिपिक्ट आपको इसमें देखने को मिलता है। इसका जो, जो इंट्रोडक्शन है दोस्तों वो किसके द्वारा लिखा गया था? वो जो है Mulk Raj Anand का फ्रेंड है ई एम फॉरेस्टर, इनके द्वारा लिखा गया था। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा अनटचेबल आपको समझ में आ गया। अब अपन बात कर लेते हैं कूली की। तो दोस्तों ये कूली जो है ना ये 1936 में पब्लिश हुआ था, या 1936 में ये लिखा गया था। It is considered an epic of modern India. तो What is considered an epic of modern India? It means Coolie, written by Mulk Raj Anand in 1936. ये बात आपको माइंड में रखनी है। It is a novel of poor and downtrodden. ये जो है देखो, इनके नॉवल की, इनकी शॉर्ट स्टोरी की एक ही विशेषता देखने को मिलेगी, इन्होंने पुअर्स पे लिखा है, डाउन ट्रोडन्स पे लिखा है, अनटचेबल कास्ट पे इन्होंने लिखा है। तो दोस्तों ऊपर वाला जो नॉवल था अनटचेबल, जो कि 1935 में पब्लिश हुआ था, उसका मेन कैरेक्टर बाखा था। और यहाँ पर जो प्रोटोगोनिस्ट है दोस्तों, प्रोटोगोनिस्ट का मतलब होता है hero of the novel. Hero of the novel कौन है यहाँ पर? मुनो है। कौन है? मुनो। तो कुली का, कुली में कौन है? मुनो है। अनटचेबल में कौन है? बाखा है। A boy born as a peasant who leaves his village to become the uh, domestic servant, a factory worker and the rickshaw coolie. दोस्तों ये जो मोनो है ये एक गांव का किसान है, गरीब किसान है, जो कि अपने गांव को छोड़ देता है एक डोमेस्टिक सर्वेंट बनने के लिए, एक फैक्ट्री में काम करने के लिए और रिक्शे में कुली का काम करने के लिए। तो ये इसकी स्टोरी है, मेन कैरेक्टर है मोनो, आपको अपने माइंड में ये सेट रखनी है। उसके बाद अपन बात कर लेते हैं two leaves and a bird. इसको पब्लिश किया गया था 1937 में। 1937 में। It is a novel of miserable plight of the labourer of the tea plantation of Assam. तो दोस्तों ये आसाम के बागानों में काम करने वाले मजदूरों पे लिखा गया है और यहाँ पर जो प्रोटोगोनिस्ट है, जो हीरो है दोस्तों, वो है गंगू। तो आपको तीनों याद रखने हैं, अनटचेबल बाखा, कूली मोनो और two leaves and a bird Gangu. इनकी डेट याद रखनी है, सीधी सी बात। Untouchable 1935, Coolie 1936, two leaves and a bird 1937। उम्मीद करूंगा यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब एक आती है दोस्तों Mulk Raj Anand की ट्रायोलॉजी एक है। हाँ, ट्रायोलॉजी का मतलब होता है कोई भी तीन चीज़ों का मिक्सचर, ट्रायोलॉजी कहते हैं उसे। तो आनंद की जो ट्रायोलॉजी है दोस्तों वो कौन सी है? वो है द विलेज, जो कि 1939 में लिखी गई है, अक्रॉस द ब्लैक वाटर 1939 में लिखी गई है, the sword and the sickle 1942 में लिखी गई है। इन तीनों को आनंद की, Mulk Raj Anand की ट्रायोलॉजी में गिना जाता है। तो क्वेश्चन आ सकता है Mulk Raj Anand की ट्रायोलॉजी में कौन सा सम्मिलित नहीं है, among which of them is not in the trilogy of Mulk Raj Anand. तो ये तीन ऑप्शन मिल जाएंगे, एक कोई और ऑप्शन मिल जाएगा, तो वो आपको क्लिक करना है। द विलेज है, द अक्रॉस, ऐसे ऐसे याद रख लो, विलेज वाटर सिकल, ये ट्रिक याद रख लो, village water sickle, village water sickle, ये तीनों जो है आपको देखने को मिलते हैं। और who is the protagonist? Lal Singh is the protagonist, farmer of Punjab. इसकी सेटिंग कहाँ है? पंजाब में, फार्मर ऑफ पंजाब। इनके कुछ और काम की अगर अपन बात करें तो द लॉस्ट चाइल्ड 1934 में लिखा गया है, द बिग हार्ट 1945 में लिखा गया है, सेवन समर्स 1951 में लिखा गया है। It's a autobiographical novel, it's an autobiographical novel. जो सेवन समर्स है दोस्तों वो क्या है?
ये ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल है। The private life of an Indian princess, इसको 1953 में लिखा गया है। The old woman and the cow 1960 में लिखा गया है। द रोड 1961 में लिखा गया है। The death of a hero 1964 में लिखा गया है। तो ये उनके, इनके कुछ और इम्पोर्टेंट वर्क्स हैं। अदर दोबारा देख लेते हैं। The lost child, the big heart, seven summer, the private life of an Indian prince, the old woman and cow, the road, the death of a hero. इनकी शॉर्ट स्टोरीज का कलेक्शन देख लेते हैं दोस्तों। इनकी शॉर्ट स्टोरी कौन कौन सी है, तो इनकी शॉर्ट स्टोरीज है the lost child, the barber trade union, the tractor and corn goddess, reflection on the golden bed, the power of darkness, Lajwanti, between tears and laughter, Indian fairy tales, more Indian fairy tales. ये इनकी कुछ शॉर्ट स्टोरीज है। इनके कुछ ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल है दोस्तों, वो देख लेते हैं। मैंने ऊपर भी आपको बताया था। एक तो है सेवन समर्स 1951 में लिखा गया है। एक है दोस्तों मॉर्निंग फेस जो कि 1971 में लिखा गया है। और मॉर्निंग फेस के लिए इनको साहित्य अकादमी अवार्ड भी मिला था। कब मिला था? 1971 में मिला था दोस्तों। इनको कुछ नोटेबल अवार्ड्स भी मिले हैं जिनको याद रखना है, ये आपको याद रखना है। इंटरनेशनल पीस प्राइज़, तो इनको इंटरनेशनल पीस प्राइज़ कब मिला था? 1953 में मिला था। International peace prize 1953, Padma Bhushan 1968, Sahitya Akademi award 1971। तो क्वेश्चन आ सकता है कि Mulk Raj Anand को साहित्यिक अकादमी अवार्ड किस क्रिएशन के लिए मिला था? तो मॉर्निंग फेस, मॉर्निंग फेस के लिए मिला था। तो दोस्तों ये कुछ बातें थी Mulk Raj Anand के बारे में। अगला वीडियो फिर से मैं एक इंडियन राइटर के लिए लेके आऊँगा। तब तक के लिए आप इस वीडियो को देखिए, अच्छा लगे तो दोस्तों लाइक करना और ज़्यादा अच्छा लगे तो दोस्तों इसे शेयर भी कर देना अपने दोस्तों के साथ। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।